नमस्कार, आप सभी का AGAINST CORRUPTION ninety nine में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग सूचना के अधिकार अधिनियम दो हज़ार पाँच के तहत अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी कार्यालय S D P O कार्यालय से किस प्रकार सूचना मांग सकते हैं, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। जो इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक कर लें तथा उपयोगी लगे तो एक दूसरे को शेयर अवश्य करें तथा एक लाइक अवश्य कर दें। चलिए आज हम लोग जानेंगे किस प्रकार अनुमंडल पुलिस कार्यालय से सूचना मांग सकते हैं। देखिए, मैंने अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी का कार्यालय उदा किशनगंज मधेपुरा से सूचना के अधिकार के अधिनियम के तहत प्रपत्र को के द्वारा सूचना मांगा है। यहाँ मैं प्रवीण कुमार शर्मा अपना पूरा पता नाम लिख देंगे, पिन कोड सहित दे देंगे। S I C state information commission के वाद संख्या ए इतना में पी आई ओ सह S D P O उदा किशनगंज द्वारा मुझे आयोग के समक्ष दो बिंदुओं पर कार्रवाई का आश्वासन दिया गया था। R T I act के अनुसार तीस दिनों में कार्रवाई हो जानी चाहिए थी। पहला, दोषी तत्कालीन ओ पी रतवारा प्रभारी रामनिवास चौधरी पर अब तक की गई कार्रवाई की प्रमाणित छायाप्रति उपलब्ध कराया जाए। दूसरा, यदि अब तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है तो इसमें दोषी पदाधिकारी के नाम व पदनाम चाहता हूँ। तीसरा, मेरे प्रतिपक्षीगण व रामनिवास चौधरी की मिलीभगत से अनुचित आर्थिक लाभ उठाकर मेरे माता पिता के नाम से खाता इतना, खसरा इतना, रकबा इतना जमीन को कब तक कब्जा मुक्त करवाया जाएगा। एल पी सी वो वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस की लगान रसीद वो अंचलाधिकारी आलमनगर का जांच प्रतिवेदन वो इंफॉर्मेशन संलग्न है। आदेश के प्रति संलग्न किया गया है। मैंने दस रुपये का भारतीय पोस्टल ऑर्डर चार सात दो हज़ार बाईस रसीद संख्या इतना से विभाग कार्यालय को भुगतान किया है और यह मेरा हस्ताक्षर, पूरा पता नाम है तथा स्थान भागलपुर दिनांक दिया है। मैंने सूचना आयोग में एक वाद दायर किया था जिसमें S D P O द्वारा सूचना आयोग के समक्ष यह मुझे आश्वासन दिया गया था। इसी आश्वासन पर की गई कार्रवाई से संबंधित मैंने सूचना मांगा है। आप लोगों के साथ भी यदि कुछ इस प्रकार की घटना होती है तो आप लोग भी पुनः पी आई ओ से सूचना मांग सकते हैं तथा उस पर की गई कार्रवाई के जांच रिपोर्ट की प्रमाणित छाया प्रति भी ले सकते हैं। आप लोग भी अवश्य इस प्रकार लें और इसमें पोस्टल ऑर्डर को अवश्य भर के ठीक से इस प्रकार रखेंगे, अपना डाक रसीद भी रख देंगे, इस सबको फोटो स्टेट को ठीक से रखेंगे। यदि आप लोगों को तीस दिन के अंदर सूचना उपलब्ध नहीं कराई जाती है तो इसमें इन सब को लगाकर प्रथम अपील दायर कर सकते हैं। जय हिंद।